अरब के जागरुती यह वज़े से काफिल बच्चों पे असर पड़ रहा है और सबसे महत्व की बात यह है कि जो बच्चों पे कोई भी वाइरल इंफेक्शन इतना जबरतस अटेक करता है तो बच्चा उसको जहलने पाता है इसी के आप पर हम डक्टर सुरुण साब से बात करेंगे सबसे पहला हम अरग की जगरती में डक्टर सुरुण साब का अज बच्चों में जो दीन बदीन वीमारियों का जो साथ रोग चल रहे हैं अभी बरसात के वज़े से कौन सा ज्यादा रोग पनपरा है बरसात के वज़े से अभी जो है सबसे ज्यादा डेंगू को पेशेंट दिखाई रहे हैं उसके साथ रेस्पिरेटरी इंफेक्शन भी बहुत सारे जाजा है और गेस्टो इंट्राइड डिस्के भी पेशेंट आ रहे हैं लेकिन सबसे ज्यादा जो तकलिफ है अभी हो डेंगू को वज़े से और डेंगू को जो कॉम्प्लिकेशन से वह भी इस बार दिख ज्यादा हो रहा है बच्चे सीरियस हो है असर आज जो घर में बच्चे को बुखार आता है इस्टर में माता-पिता क्या समझ तिसको बुखार आया साधा परीश्टमोल या खुद अपने मन से दवाईय देती है ऐसे में माजब आपको आप क्या संदेज देना चाहिए एक अगर ऐसा है तो डॉक्टर को दिखा के डिंगू का टेस्ट करना चाहिए अगर या डिंगू की लक्षन भी आज़ते है कि बुखार कम जादा होता है सर्दा दोता है उसके पेट दर दोता है बोड़ी पे पूरा रैश आ जाता है यह सब लक्षन है तो ऐसे लक्षन अगर दिखाई दे रहे हैं और सादे देवाई देने के बाद भी बुखार अगर चालू है तो जरूर डॉक्टर के दिखा हिया है उनके सलह से फिर आगे का ट पूरे बुखार बुखान के बुखार कम जादा होना तो यह दिखाई देक्षन हो सकते है जो डेंगू स्खाली लोगों को मालूम है इसका शिंटम्स कैसे होते है यह आपने बता चुके हैं, लेकिन जो ज़्यादा बुखार होने पर ब्रेन पर इसका एफेक्ट होता है और जट क्या आते हैं, ऐसे टेमे माता पिता ने फर्स्ट प्राइरेटी उसको प्रतों उपचार क्या देना चाहिए। तक है इसमारेटी से बुखार हे पर इसका बुखार हो जाता है। अपना प्रैक्रिस कर रहा है जैसा बह्म, डह्म, बह्म, हम यह बुलना चाहरे हैं बच्चों में अगर कुछ दवाई अगर ओर्डोस होता है तो उस पर क्या आफर हो सकता है तो कैसा है बच्चों में हम पीडियाटरिशन तो उसका पहले वजन करते हैं हर बच्चों के लिए ट्रीट्मेंट उसके वेड की इसफ़ से रहता है अब बवाई का वजन कितना इसके इसफ़ से बवाई देनी चाहिए अबर आपको पता नहीं है तो आपने वो बच्चों को तो रिफर कर देना चाहिए कि यो आच्छे ता उसको ट्रिट्मेंट मिले। सर अभी जिसा बताये किया स्लम एरिया में माता पिता जो पैसा अफोर्ड नहीं कर पाते हैं। ऐसे में वहीं डॉक्टर पात जाके बार-बार उसको वहीं पर दवा देते हैं। गैश कैशनम भी अर्चेशन इय। बड़ी अजाए को इसको धन करती है लेकिन बच्व में अगर दवाओ का मातरा अगर बढ़ जाता है तो ऐसे मुझ बड़ी हैनवच़ का अधर ढंठवी शाल भलु सफिट ले माता पीटा को तो आखिए हैं तो पैसा है गरेन गुराणा पर दो बाखे भी है तो वहाँ मुफ में आपकाम ईलाज होता है मुफ में टेस्ट भी होता है टेस्टिंग भी हOTा है जैसे चरोना के लिए टेस्ट कर रहे है वैसे डिंगु और इसके 정도로 से लेँने अफ्री में अपको को जाता है तो वहाँ अगर आप अफोर्ड नहीं करते हैं तो वहाँ जाके भी आप सला ले सकते हैं सर जैसा आप काफी सालों से आप बच्चों को पर उप्चार कर रहे हैं बच्चों का काफी आनुबह आपको है ऐसे में एक हंदा किस्सा ऐसा बता दीजेगा क्या एक हंदे पेशन को डेगव हुआ और उसको कौन से लेवल तक जाने के बाद उसको वापस लाए अब हैसे तो अभी कैसा है बहुत सारे पेशन हमने अभी देखे हुए है इस साल लेकिन हम भी कैसा यहां तो हम ज़्यादा क्रिटिकल केर नहीं करते हैं लेकिन हमको अगर लगता है कि इसको जरूरत है ज़्यादा केर की तो हम आम हमें तर्शरी सेंटर पर भेज देते हैं हमारे यहां भी डिस्ट्रिक्ट है वेंटिलेटरी यह सपोर्ट नहीं है जब भी ज़्यादा कुछ तकलिफ लगते हैं लेकिन हम 24 गंटा रहते हैं तो हमको थोड़ा भी सिम्टम ज़्यादा लगते है तो टर्शरी केर सेंटर में बेच के उसको आगे का ट्रिक्मेंट देने को पर पहते हैं टो मैं कने स्मयां हो ऑफ तक्रिस हावाल यह है कि आज बसाद का मौसम है कम जादा म्केंमिल जू ठेंपरेचर कम ज़ाएज बच्चता 被 काफ़ी असर कर रहा है आज ऐसे माता पिता को क्या संदज्य देना चाहेंगर क्या जोको कईसा प्रिकॉशन लैना चाहिए Carry या हैजीन लखना चाहिए या खान पान कैसा रहना चाहिए अगर कुछ बुखार का सिम्टम्स लगता है तो इमेजर्ड डॉक्टर्स को बताना चाहिए यह आप अगर हम बोलते हैं तो माता पिता नहीं समझ भाल तो रोकता दिया कौन से बड़ी बीमारी को उनको अगर वक् से होने वाली बीमारी आह kanbourne तो जब भी भी बप्या जा रहे हैं तो पूरे कप्ड़े पहने है और दिन में पर जिलन Olsen एक काते अगर कुछ भी थोड़ा से daran लगता है तो अगया लगता आतों के मुझते यह अगर हम यह लेते तो हमारा बच्चों को सवरक्षन हम जरूर कर सेते दन्यवाद अगर जागरूती